घड़ी में समय देखना, भाग एक Reading a clock part one. आज हम सीखेंगे घड़ी की घंटे की सुई को पढ़ना और घड़ी की मिनट की सुई को पढ़ना।
नमस्ते सर।
नमस्ते सर।
अरे नेहा और वंदना, अंदर आइए। बताइए, क्या काम है?
सर इस बार हमारे स्कूल की पिकनिक मनोरंजन पार्क जा रही है ना?
हाँ।
तो सर मेरे पापा ये जानना चाहते हैं कि उस दिन का हमारा टाइम टेबल क्या है।
मतलब बस कितने बजे स्कूल से चलेगी? मनोरंजन पार्क कितने बजे पहुंचेगी? कितने बजे हम लंच करेंगे और कितने बजे वापस आएँगे?
बस बस नेहा, मैं समझ गया। मैंने सभी स्टूडेंट्स के लिए टाइम टेबल की कॉपी प्रिंट करवाई है। आप दोनों एक एक ले लीजिए।
ठीक है सर, अब हम चलते हैं। सर आपने ये तो खराब घड़ी अपने टेबल पर क्यों रखी है?
नहीं नहीं नेहा, ये घड़ियाँ खराब नहीं हैं। ये दोनों घड़ियाँ सही हैं।
नहीं सर, देखिए इन सभी घड़ियों में सिर्फ़ एक एक सुई ही है।
हाँ नेहा, सभी घड़ियों में एक ही सुई है, लेकिन दोनों घड़ियाँ सही हैं। देखो, इस घड़ी में सिर्फ़ घंटे की सुई है और इस घड़ी में सिर्फ़ मिनट की सुई है और इन घड़ियों में ऊपर ये जो बटन लगा है, इससे इन सुइयों को घुमाकर टाइम सेट कर सकते हैं।
तो क्या ये दोनों सही समय बता रही हैं?
हाँ, ये घड़ियाँ सही समय बता रही हैं। बताइए, इन घड़ियों के अनुसार क्या समय हुआ है? मैं अपनी घड़ी से मिलाकर बता दूँगा कि यह सही है या नहीं।
पर सर, हमको घड़ी को पढ़ना नहीं आता।
क्यों? अभी तक आपकी क्लास में घड़ी को पढ़ना नहीं सिखाया गया।
नहीं सर।
कोई बात नहीं, मैं सिखा देता हूँ। घड़ी पढ़ना बहुत आसान होता है।
ठीक है सर, सिखाइए।
बहुत मज़ा आएगा।
देखिए, सबसे पहले हम घंटे वाली सुई को पढ़ना सीखेंगे। वंदना, आप बताइए कि अभी घंटे वाली सुई किस नंबर पर है?
सर घंटे वाली सुई घंटे वाली घड़ी में है?
हाँ,
सर फिर तो घंटे वाली सुई अभी नौ पर है।
इसका मतलब हुआ कि अभी नौ बजा है,
सर अगर दस बजा होता तो?
तो फिर घंटे वाली सुई दस पर होती।
मतलब ये घंटे वाली सुई जिस नंबर पर होती है उतना ही समय होता है।
हाँ
फिर तो ये बहुत आसान है।
हाँ, आसान ही होता है। अब आप इस बटन की मदद से घंटे की सुई को उस नंबर पर ले जाइए जहाँ पर यह तब होगी जब दो बजे होंगे।
ठीक है सर, कोशिश करती हूँ। हम्म, अभी दस पर सुई है।
अब ये ग्यारह पर है, मतलब ग्यारह बजे हैं। अब बारह बजे हैं। अब एक पर है, यानी एक बजे हैं। अब ये आ गई दो पर। सर ये दो पर होगी जब दो बजे होंगे।
शाबाश वंदना। देखो, घड़ी पढ़ना या घड़ी देखना आसान होता है है ना?
जी सर, लेकिन इस मिनट वाली सुई को कैसे पढ़ेंगे?
ये बहुत आसान है। मिनट वाली सुई को नेहा पढ़ेगी। ध्यान से सुनिए नेहा, घड़ी में एक से लेकर बारह तक नंबर होते हैं। हर नंबर के बीच का अंतर होता है पाँच मिनट। जब मिनट की सुई एक पर होती है, तब कहा जाता है कि पाँच मिनट हो गए। ठीक ऐसे ही दो पर सुई होने से पता चलता है कि दस मिनट हो गए। मतलब जिस नंबर पर मिनट की सुई हो, उस नंबर में पाँच का गुणा करने पर आप यह पता लगा सकते हैं कि कितने मिनट हुए हैं। समझ गए नेहा?
जी सर, कोशिश करती हूँ।
ठीक है, फिर बताइए, अभी मिनट की सुई किस नंबर पर है?
सर, अभी ये छह पर है।
अब बताइए कि कितने मिनट हुए हैं?
सर, एक पर सुई होगी तो पाँच मिनट, दो पर सुई होने पर दस मिनट, तीन पर सुई होने पर पंद्रह मिनट होंगे।
सही है नेहा, बस नंबर में पाँच का गुणा करते जाइए, मिनट पता लगती रहेगी।
चार पर सुई आने पर बीस मिनट, पाँच पर सुई होने पर पच्चीस मिनट और छह पर सुई होने पर तीस मिनट होंगे। सर, अभी इस घड़ी के अनुसार तीस मिनट हुए हैं।
बिल्कुल सही नेहा, अब इस बटन की सहायता से इस सुई को उस नंबर पर ले जाइए जब आठ मिनट हुए होंगे।
सर, एक नंबर से दूसरे नंबर के बीच में पाँच मिनट होता है। अभी छह पर सुई है तो तीस मिनट हुए हैं। इसका मतलब सात पर मिनट की सुई होने पर पैंतीस मिनट होंगे। आठ पर सुई होने पर चालीस मिनट होंगे। नौ पर पैंतालीस मिनट, दस पर सुई होने पर पचास मिनट, ग्यारह पर पचपन मिनट और बारह पर साठ मिनट होंगे। सर, बारह मिनट की सुई होने पर साठ मिनट होंगे।
बिल्कुल सही नेहा, अब आप लोग घंटे की सुई और मिनट की सुई को अलग-अलग पढ़ना सीख गए हो। अब मैं आप लोगों को एक-एक शीट देता हूँ। अब मैंने आपको जो टाइम टेबल दिया है उसमें लिखे हुए टाइम को इस शीट में बनी हुई घड़ियों में ड्रॉ कीजिए। जब आप इसको भरकर मेरे पास लाएँगे तब हम दोनों सुइयों को एक साथ लिखना सीखेंगे।
ठीक है सर।
ठीक है सर, अब हम चलते हैं।
आज आपने जाना कि घंटे की सुई जिस नंबर पर होती है, उस समय उतने ही घंटे होते हैं और मिनट की सुई जिस नंबर पर होती है, उसमें पाँच से गुणा करने पर जो नंबर आता है, उस समय उतने ही मिनट हुए होते हैं।